Welcome to ambitiousbaba dot com. We are back with our daily current affairs. तो चलिए जानते हैं 21 और 22 जून के current affairs क्या हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, आज की क्लास का पीडीएफ का लिंक और हमारे current affairs ऐप का लिंक सभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहां से जाके आप उन सबको चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए let's get started with the questions. पहले तीन क्वेश्चंस है जल जीवन मिशन के ऊपर, तो एक बार ब्रीफली बात कर लेते हैं जल जीवन मिशन क्या है। तो जल जीवन मिशन हमारी केंद्रीय सरकार का मिशन है जो लॉन्च किया था हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी ने इन द ईयर 2019। उनका ये विजन है कि 2024 तक सभी घरों में नल का पानी उपलब्ध हो, यानी कि 100% टैप वाटर अवेलेबल हो in all the rural households in India. तो चलिए बात करते हैं। पहला सवाल, किस राज्य को हाल ही में 1829 करोड़ मिले हैं for the Jal Jeevan Mission in the financial year 2020 and 21? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Maharashtra. Maharashtra को हाल ही में 1829 करोड़ मिले हैं for implementation of Jal Jeevan Mission. और जैसा कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया आपके साथ कि ये प्रोग्राम लॉन्च किया था हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी ने इन द ईयर 2019। महाराष्ट्र सरकार का जो एम है वो है कि वो सारे ग्रामीण इलाकों को in the state of Maharashtra पीने का पानी प्रोवाइड करेगी बाय द ईयर 2024। तो चलिए बात करते हैं 2020-21 में कितने फंड्स दिए गए हैं अलग-अलग राज्यों को। तो जम्मू कश्मीर को दिए गए हैं 680 करोड़, अरुणाचल प्रदेश को दिए गए हैं 255 करोड़, झारखंड को दिए गए हैं 572 करोड़, मध्य प्रदेश को दिए गए हैं 1280 करोड़, कर्नाटका सरकार को दिए गए हैं 1189.40 करोड़, त्रिपुरा को दिए गए हैं 156.61 करोड़, बिहार को दिए गए हैं 1832 करोड़, आसाम को दिए गए हैं 1407 करोड़, उड़ीसा को दिए गए हैं 812 करोड़, मेघालय को दिए गए हैं 175 करोड़ और छत्तीसगढ़ सरकार को दिए गए हैं 445 करोड़। चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। किस सरकार को, किस राज्य सरकार को हाल ही में केंद्रीय सरकार ने 156.61 करोड़ की मंजूरी दी है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D Tripura. Tripura को दी है हाल ही में 156.61 करोड़ की मंजूरी अंडर दी जल जीवन मिशन। तो चलिए बात करते हैं 2019-20 में, यानी कि 2019-20 में उनका जो ओपनिंग बैलेंस था फॉर द ईयर 2020 एंड 21, उसके तहत उन्हें मिले हैं 136.44, 45 करोड़। मतलब ये बैलेंस अनयूज्ड रह गया था उनका अंडर दी जल जीवन मिशन 2019-20 का, और इस साल उन्हें एक सौ सात पॉइंट सिक्सटी सेवन सिक्सटी फोर करोड़ से बढ़कर एक सौ छप्पन पॉइंट सिक्सटी वन करोड़ मिले हैं।
तो कुल मिलाकर यानी कि 2020 और 21 के लिए अब उनका बजट हो गया है फॉर जल जीवन मिशन 320.16 करोड़। और वहाँ की सरकार का एम है कि वो 100% हाउस होल्ड टैप कनेक्शन प्रोवाइड करेगी अपने राज्य में बाय द ईयर 2023। तो चलिए त्रिपुरा के बारे में कुछ जान लेते हैं। त्रिपुरा का कैपिटल है अगरतला और वहाँ के जो सीएम है उनका नाम है बिप्लब कुमार देव। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय सरकार ने किसे 1189.40 करोड़ की मंजूरी दी है अंडर दी जल जीवन मिशन? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A Karnataka. Karnataka को दी गई है मंजूरी by the central government of 1189.40 crore. तो चलिए बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन इसमें से आ सकता है कि 2019-20 में उन्हें कितने फंड्स एलोकेट हुए थे। तो 2019-20 में उन्हें एलोकेट हुए थे 546.06 करोड़। तो लगभग 3 टाइम्स ज़्यादा ये फंड्स दिए गए हैं इस साल। और कर्नाटका सरकार भी प्लान करी कि 100% हाउस होल्ड कवरेज करेगी वो बाय द ईयर 2022 एंड 23। तो चलिए कर्नाटका के बारे में कुछ जान लेते हैं। कर्नाटका का कैपिटल इज बेंगलुरु। उनके गवर्नर का नाम इज वालाजी भाई और वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है, सॉरी, वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है उनका नाम है बी एस येदियुरप्पा। चलिए बढ़ते हैं आगे चौथे क्वेश्चन की तरफ। यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के अध्यक्ष भारत कब होगा? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C अगस्त 2021 में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का भारत होगा प्रेसिडेंट। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल्स में 15 नेशंस हर साल मेंबर्स रहते हैं, जिसमें 5 परमानेंट होते हैं और 10 नॉन परमानेंट। जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनकी जो टेन्योर होती है वो होती है फॉर 2 इयर्स। और इसमें भारत इस साल नियुक्त किया गया है as the non permanent member of the United Nations Security Council. और इसमें जो प्रेसिडेंट होते हैं वो जितने भी कंट्रीज होते हैं वो मंथ वाइज होते हैं, यानी कि इंग्लिश अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर के हिसाब से हर कंट्री को एक बार प्रेसिडेंट बनने का मौका मिलता है। तो पहली बार भारत बनेगा president in the month of August 2021 और उसके बाद एक बार बनेगा इन द ईयर 2022। तो चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे पांचवें क्वेश्चन की तरफ।
पांचवा सवाल, इनमें से किस कंपनी इनमें से किस कंपनी मतलब भारत की पहली ऐसी कौन सी कंपनी बनी है जो 150 बिलियन मार्केट कैपिटल को जिसने रीच किया है? पाँच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is B, Reliance Industries Limited. पहला ऐसा कंपनी बना है जिसने मार्केट कैपिटल टच किया है ऑफ यूएस डॉलर्स 150 बिलियन, यानी कि 11 लाख करोड़। अगर आप इंडियन मार्केट में वैल्यूएशन करें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की मार्केट वैल्यूएशन हो गई है 11 लाख करोड़। तो चलिए बात करते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके ऊपर कि कैसे उनकी वैल्यूएशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है। तो हाल ही में 8% तक उनकी जो मार्केट वैल्यू है वो बढ़ गई थी। आफ्टर उनके जो चेयरमैन हैं मिस्टर मुकेश अंबानी, उन्होंने अनाउंस किया कि उनकी जो कंपनी है वो हो गई है net debt free. Net debt free का मतलब होता है कि जो भी, अगर आपने कभी एक बैलेंस शीट देखी होगी तो आपको समझ में आएगा कि डेट जो होता है जब सारे कैश की अकाउंटिंग हो जाती है तो जितना बैलेंस बचता है उसे डेट कहते हैं। बट लास्ट 2-3 महीने में जब जियो ने, सॉरी रिलायंस का एक हिस्सा है जियो, जब जियो ने अपनी स्टेक बेच दिए थे, 24.7% स्टेक बेच दिया, तो उससे उन्होंने लगभग रिकवर किया 1,15,000 करोड़ उन्होंने रिकवर किया मार्केट से। और उसके अलावा उन्होंने राइट्स इशू किया है जो भारत का सबसे ज़्यादा राइट्स इशू, मतलब लार्जेस्ट राइट्स इशू, उससे भी उन्होंने कई ज़्यादा पैसे रिकवर किए, लगभग 62,000 करोड़। और उसके अलावा उन्होंने स्टेक बेचा टू, <clears throat> उन्होंने 7,000 करोड़ का स्टेक बेच दिया। इन तीनों अमाउंट को मिला के उनकी टोटल वैल्यूएशन हो गई थी 1,75,000 करोड़ के आसपास। और उनका जो डेट था एज पर मार्च 31 वो था 1.61 करोड़, 1.61 थाउजेंड करोड़ के आसपास उनका डेट था। तो उन्होंने अपने डेट को एक्सीड कर लिया और इसीलिए उन्होंने ऑफिशियली घोषित कर दिया रिलायंस इंडस्ट्रीज को एज नेट डेट फ्री। उनकी ये जो प्लानिंग थी वो होने वाली थी इन द ईयर मार्च 2022, लेकिन 9 मंथ्स पहले ही उन्होंने ऑफिशियल इसकी डिक्लेरेशन कर ली और इसी के कारण उनकी जो शेयर्स है वो इंटरडे मार्केट में जंप कर गए बाय 8% और उनकी वैल्यूएशन हो गई है 11 लाख करोड़। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Forbes real time billionaire list के हिसाब से इनमें से किसने ज्वाइन किया है the club of the world ten world's ten richest person with the net worth of 64.6 billion dollars? पाँच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is very much expected. E Mukesh Ambani ने ज्वाइन किया है फोर्ब्स का रियल टाइम बिलियनर लिस्ट।
और उनकी नेटवर्थ है वो 12 टाइम्स ऑलमोस्ट इंक्रीज हो गई है from 5.3 billion US dollars to 64.6 billion dollars. मैं आपको बताती हूँ कि हाल ही में जो ये डील हमने लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस की थी कि उन्होंने अपने 24.7% स्टेक बेच दिए हैं इन ओवर 11 डील्स, जो कि 8 हफ्तों में 11 डील्स हुई हैं उनकी, उसके तहत, और उन्होंने राइट्स इशू भी किए थे अपने शेयर्स के, और 7000 करोड़ उन्होंने अपना स्टेक बेचा है to sorry, uh, to a petroleum company. तो इससे उन्होंने अपने आप को डेट फ्री घोषित कर लिया। तो चलिए बढ़ते हैं आगे सातवें क्वेश्चन की तरफ। किसे अपॉइंट किया गया है as the brand ambassador of JSW cement? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer to this question is E, Sourav Ganguly and Sunil Chhetri को अपॉइंट किया गया है as the brand ambassador of JSW cement. तो चलिए एक बार क्विकली बात कर लेते हैं ये लोग कौन-कौन हैं। सौरव गांगुली रह चुके हैं फॉर्मर इंडियन कैप्टन और करंटली ये बीसीसीआई के प्रेसिडेंट हैं। सुनील छेत्री है इंडियन फुटबॉल टीम के कैप्टन। विश्वनाथ आनंद आप सभी जानते हैं ये इंडियन चेस ग्रैंड मास्टर हैं और ये फॉर्मर वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं इन फील्ड्स ऑफ चेस। और Rishabh Pant is an Indian cricketer. तो चलिए बात करते हैं जेएसडब्ल्यू सीमेंट जो कि है जेएसडब्ल्यू ग्रुप का हिस्सा, uh, which is a 14 billion US dollar group. उन्होंने Indian cricketer and current president of BCCI Sourav Ganguly और इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम के कप्तान और बेंगलुरु एफसी के कप्तान सुनील शेट्टी को बनाया है अपना ब्रांड एम्बेसडर। दो हज़ार, अ, सॉरी, जून दो, अ, बीस जून 2020 को उन्होंने एक मार्केटिंग कैंपेन रोल आउट किया था ऑफ द लीडर्स चॉइस, जिसमें ये दो स्पोर्ट्समैन थे और ये जो कैंपेन है ये चलाई जाएगी in the states of West Bengal, Bihar and Orissa. तो चलिए बात करते हैं बाकी ब्रांड एम्बेसडर्स के बारे में। एंटी डोपिंग के ब्रांड एम्बेसडर है सुनील शेट्टी, पूमा के ब्रांड एम्बेसडर है सुनील शेट्टी और करीना कपूर खान, पेप्सी के ब्रांड एम्बेसडर है सलमान खान, मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर है एम एस धोनी और वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के ब्रांड एम्बेसडर है विश्वनाथ आनंद। तो चलिए बढ़ते हैं आगे आठवें क्वेश्चन की तरफ। इनमें से किसे 2020 जर्मन ट्रेड पीस प्राइज मिला है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer to this question is Amartya Sen. ये नोबेल लॉरिएट रह चुके हैं इन द ईयर 1998। तो चलिए बात करते हैं उन्हें ये प्राइज क्यों दिया गया है। जर्मन पब्लिशर्स और बुक सेलर्स एसोसिएशन ने मिलके 17 जून को अनाउंसमेंट की उन्होंने कि उन्होंने अमर्त्य सेन, जो कि है एक Indian economist, philosopher and Nobel laureate, उन्हें ये प्राइज दिया जाएगा जो कि है 2020 peace prize of the German book trade.
और इसके साथ उन्हें एक प्राइस वैल्यू भी दी जाएगी ऑफ 25,000 यूरोज, जो कि इक्विवेलेंट है टू 28,088 यूएस डॉलर्स। तो अब बात करते हैं कि ये उन्हें प्राइस क्यों जाए, दी जाएगी। तो कई सालों से over a lot of decades वो काम कर रहे हैं ऑन ग्लोबल जस्टिस। उनका मानना है कि जो ये इनइक्वालिटी है in terms of health care and education, यानी कि जो पुअर लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं और इसके कारण उनकी लाइफ और ज़्यादा मिजरेबल हो रही है, तो उससे लड़ने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है अपना टाइम और कई सारे उन्होंने तरीके बताए हैं कि कैसे जो नेशन है वो एक साथ मिलके इससे लड़ सकते हैं। तो इस बेहतरीन काम को रिकॉग्निशन देने के लिए उन्होंने ये प्राइज़ जीता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे नौवें क्वेश्चन की तरफ। किस फुटबॉल क्लब ने हाल ही में जुवेंटस को हराया है और छठी बार इटालियन कप जीता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is E, Napoli ने जीता है जुवेंटस को हरा के। जब 90 मिनट्स का प्ले हुआ था उसमें नेपोली और जुवेंटस के स्कोर थे 0-0 और उसके बाद 4-2 से जुवेंटस को हरा के नेपोली ने जीता है और उन्होंने लिफ्ट किया है Italian cup for the sixth time. तो चलिए अब बात कर लेते हैं ये कहाँ पे किया गया था। ये मैच हुआ था स्टेडियो ओलंपिको जो कि है रोम में। तो चलिए बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की तरफ। इंटरनेशनल योगा डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो देख सकते हैं आप, इसका आंसर इज 21 जून को मनाया जाता है इंटरनेशनल योगा डे। ये पहली बार मनाया गया था छः साल पहले at the sixty ninth session of the General Assembly, जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे एडवोकेट किया था और इस प्रपोजल को दिया था। उसके बाद से ये हर साल मनाया जाता है। पहली बार ये मनाया गया था 21 जून 2015 में। तो इस ईयर उनका सिक्स्थ एनिवर्सरी आप कह सकते हैं of the international yoga day. और उस साल दो वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम हुए थे बिकॉज इसमें 84 नेशंस ने एक साथ पार्टिसिपेट किया था in the celebration of the international yoga day. और दूसरे कि लगभग 36,000 लोग उस दिन एक साथ योगा कर रहे थे, which is the largest by far, और इसीलिए उनका नाम Guinness book of world records में भी आया है। चलिए बात करते हैं यूएन जनरल असेंबली का 2020 का थीम क्या है। वो है yoga for health and yoga at home. इस साल सोशल डिस्टेंसिंग के कारण योगा इंटरनेशनली सेलिब्रेट नहीं किया जा रहा था, तो इस साल का उनका थीम है yoga for health and yoga at home. तो चलिए बढ़ते हैं आगे।
वर्ल्ड म्यूजिक डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is C, twenty first June को मनाया जाता है हर साल वर्ल्ड म्यूजिक डे। ये दिन जो भी सिंगर्स है, संगीतकार है, उन्हें सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है, चाहे वो प्रोफेशनल हो या जस्ट उन्होंने बिगिन किया हो। ऑल्सो ये दिन मनाया जाता है ताकि लोग एनकरेज करें कि अगर आप में कोई ऐसा टैलेंट है तो बाहर आए और आप सेलिब्रेट करें अपने टैलेंट को। ये पहली बार 1970 में मनाया गया था ऑन जून ट्वेंटी फर्स्ट, और इस साल 2020 का उनका थीम है music at the intersections. Also आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताती हूँ, जून ट्वेंटी फर्स्ट ये मनाया गया था to celebrate the first day of summer. Summer को वेलकम करने के लिए ये जून में मनाया जाता है। और उस साल जोल कोहेन एक म्यूजिशियन थे, उनका ऐसा मानना था कि म्यूजिशियंस यानी कि जो बैंड्स अगर प्ले करे समर को वेलकम करने के लिए, तो तब से हर साल ये दिन मनाया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं बारहवें क्वेश्चन की तरफ। वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is E, twenty first June को हर साल वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे मनाया जाता है। तो चलिए हाइड्रोग्राफी क्या है एक बार उसके बारे में बात कर लेते हैं। ये एक साइंस है हाइड्रोग्राफी, जिसके तहत जो मैप्स वगैरह होते हैं in the terms of water, यानी कि ओशन, सीज, लेक्स में कौन-कौन से एरियाज प्रोहिबिटेड है, कौन-कौन से सेफ है और कौन-कौन से अनसेफ है, उनकी मार्किंग्स होती है, ताकि कोई भी बोट्स हो या लोग फिशिंग करने के लिए जाए तो उन्हें पता चल जाए कि वो एरिया सेफ है या नहीं है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हाइड्रोग्राफी, बिकॉज उसके बिना कई सारे हादसे हो सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन की खोज हुई थी इन द ईयर 1921 ऑन 21 जून, और इसीलिए मनाया जाता है world hydrography day on 21 June. 2020 का उनका थीम है हाइड्रोग्राफी एनेबलिंग ऑटोनॉमस टेक्नोलॉजीज। तो चलिए let's move to the twenty, uh, sorry, thirteenth question. World refugee day हर साल किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए द आंसर इज ए, 20 जून को मनाया जाता है वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। अ, अ, इस दिन जो रिफ्यूजी है यानी कि जो शरण लेते हैं दूसरे कंट्रीज़ में जाके कोई भी कारण से, चाहे उन्हें अपने देश से निकाल दिया गया हो या फिर कोई और रीजंस हो कि उनके घर वगैरह तबाह हो गए, तो उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी मिजरीज को रिफ्लेक्ट करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। ऑल्सो लोगों में जागरूकता फैले कि रिफ्यूजीज़ के साथ हमें ढंग से बिहेव करना चाहिए और उनके साथ सॉलिडेरिटी दिखानी चाहिए। तो उनका 2020 का थीम है स्टेप विथ रिफ्यूजी।
तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। डायरेक्टर के आर सच्चिदानंद का हाल ही में निधन हो गया है, वो किस राज्य को बिलोंग करते हैं? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is D, Kerala को बिलोंग करते हैं के आर सच्चिदानंद, जो कि बेहतरीन फिल्म डायरेक्टर और स्क्रिप्ट राइटर भी हैं। उनका निधन हुआ है 20 जून को एक हॉस्पिटल में त्रिशूर में। तो with this we come to the end of today's class. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल Ambitious Baba को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ऑल्सो आप please visit our website test dot ambitiousbaba dot com, जहाँ पर आपको बहुत सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट मटेरियल्स मिल जाएंगे for banking, S S Cs, railway, JAP, CAP, para 13। और इन सब मॉक्स को वहाँ से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं और उसके बाद उन्हें आप एक्सेस कर सकते हैं 24/7 बोथ ऑन आवर ऐप और the website. Thank you friends, it's all for today. Have a great day.